का मित्रों, सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Swara Unacademy Classes पर। यहाँ हम बात करेंगे पीजी कोर्सेज, यानी जो पोस्ट ग्रेजुएशन आप सभी का होता है, चाहे वो बी कॉम मतलब कॉमर्स के तहत हो, साइंस के तहत हो, चाहे किसी सब्जेक्ट जो आप करते हैं, उस मास्टर डिग्री के बारे में हम बात करने वाले हैं। जैसे आप सभी लोग एमए करते थे, एमएससी करते हैं, एमकॉम करते हैं, तो ये जो कोर्सेज थे वो अब एक साल के भी आप कर पाएंगे। ऐसा कि ugc ने एक बड़ा बदलाव किया है एनईपी 2020 के तहत। तो यहाँ पर कौन से लोग कर पाएंगे एक साल का, उनका ग्रेजुएशन कितने साल का होना चाहिए, तभी वो एक साल का पीजी कर पाएंगे। देखिए, मीडिया रिपोर्ट के तहत जो भी यहाँ पर बताया गया, कहा कि देश में पहली बार सत्र 2024 से एक साल की मास्टर डिग्री होगी। ugc अध्यक्ष ने कहा पीजी प्रोग्राम की नई पाठ्यचर्या व क्रेडिट फ्रेमवर्क तैयार है, इसी हफ्ते मसौदा जारी होगा, यानी अगले सत्र से पूर्णतया यह लागू हो जाएगा। और आप जो सीयूटी का एग्ज़ाम देते हैं, CUET जो पीजी के नाम से आता है, वो जो 2024 का आप देंगे उसके तहत ही ये लागू हो जाएगा। यानी वो एग्ज़ाम आप देंगे तो उसके एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के बाद जब आप एडमिशन लेंगे तो एक साल का आप मास्टर डिग्री कर पाएंगे। तो ये चीज़ें होंगी। अब देखिए, उसमें एक चीज़ और होगी, इसमें सबसे बड़ी बात जो है कि क्वालिफिकेशन क्या होगी, यानी योग्यता क्या होगी। जैसे आप बीए करते हैं, बीएससी करते हैं या बीकॉम करते हैं, इस तरीके के आप कोर्सेस करते हैं, और भी बहुत सारे बैचलर कोर्सेस हैं, हम इनके एग्जाम्पल के तौर पर इनको ले रहे हैं समझाने के लिए आपको। तो ये अभी तक तीन-तीन साल के हुआ करते थे, ये सभी तीन-तीन साल के होते हैं। आप 3 साल का करने के बाद क्या करते हैं, 2 साल का पीजी करते हैं। आप क्या करते हैं, 2 साल का आप पीजी कर लेते हैं। लेकिन अब ये क्या होगा, ये जो है 4 साल के होने लगे हैं। अब आप देखते हैं कि जो एनईपी 2020 के तहत ये क्या है, 4 साल के हैं। तो जो लोग ये 4 साल का ग्रेजुएशन करके आएंगे वही 1 साल का जो है पीजी करेंगे। यानी जो टाइम ड्यूरेशन आपका होगा 3 प्लस 2 का जो ड्यूरेशन था आपका टाइम का, आप देखिए जो यूजी कोर्सेज के लिए जो था, यूजी कोर्सेज के लिए क्या था, यूजी कोर्सेज के बाद पीजी का था, यानी पीजी, तो इसमें कितना समय लगता था आपको, 3 साल इधर लगता था, 2 साल इधर, यानी टोटल कितना लगता था, 5 साल लगता था। अब क्या होगा, यूजी में बदलाव है तो यूजी 4 साल का हो गया और प्लस पीजी जो है वो 1 साल का हो गया, तो यानी टोटल कितना लगेगा, यहाँ भी आपको 5 साल लगेगा। तो यानी दोनों चीज़ें जो हैं, टोटल जो ड्यूरेशन है वो एक सेम है, उसमें किसी प्रकार का बदलाव नहीं है। बस यहाँ यूजी आपका 4 का हो गया और पीजी 1 का हो गया। तो ये आपको टोटल जो यूजी से लेके पीजी तक की जो एजुकेशन लेनी है उसमें 5 साल ही लगेगा। आप देखिए यहाँ पर जो डिटेल में दिया गया है उसे अगर आप समझना चाहें तो आप समझ सकते हैं और दोस्तों को अपने शेयर भी कर सकते हैं वीडियो को। अगले साल से छात्रों के पास 1 वर्षीय और 2 वर्षीय मास्टर डिग्री की पढ़ाई का विकल्प होगा। अब देखिए यानी इसके अलावा स्नातक यूजी प्रोग्राम में जिन विषयों की पढ़ाई होगी की होगी उन्हीं को पीजी प्रोग्राम में चुनने की बंदिश भी खत्म होने जा रही है। अब छात्र अपनी पसंद के आधार पर सी यू टी पी जी 2024 से संबंधित विषय में क्वालिफाइंग कर मास्टर की पढ़ाई कर सकेंगे। अब यहाँ पर आइए, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने कहा, ugc ने कहा, जो प्रोफेसर एम जगदीश कुमार ने बताया कि 3 नवंबर को हुई काउंसलिंग बैठक में राष्ट्रीय शिक्षा नीति एन ई पी 2020 के तहत एक पीजी प्रोग्राम के लिए नए करिकुलम और क्रेडिट फ्रेमवर्क को मंजूरी दे दी गई है। इसका मसौदा इसी हफ्ते सभी राज्य के विश्वविद्यालयों को भेज दिया जाएगा, यानी सभी राज्य के विश्वविद्यालयों में ये लागू होगा। और यहाँ पर एक साल की मास्टर या पीजी प्रोग्राम की पढ़ाई का मसौदा मौका मिलेगा। अभी तक देश में 2 वर्षीय मास्टर की पढ़ाई का विकल्प उपलब्ध है। तो यहाँ पर जो है अब एक वर्ष का सभी में मिल जाएगा। अब यहाँ पर कहा गया एक या दो साल का होगा विकल्प। नए करिकुलम और क्रेडिट फ्रेमवर्क के चार वर्षीय यूजी की पढ़ाई करने वाले जो लोग हैं, जो एक साल यानी चार साल की यूजी की पढ़ाई जो करने वाले छात्र हैं, को एक साल की मास्टर का विकल्प मिलेगा। इसके अलावा तीन वर्षीय यूजी की प्रोग्राम की पढ़ाई करने वाले छात्रों को दो वर्ष की मास्टर डिग्री की पढ़ाई करनी होगी, जैसा कि हमने स्टार्टिंग में आपको वीडियो के बताया कि टाइम ड्यूरेशन उतना ही है, पाँच साल यूजी प्लस पीजी का, और चाहे वो चार साल के करके एक साल करिए या तीन साल के करके दो साल करिए, तो दोनों चीज़ें विकल्प मौजूद है आप अपनी सुविधा के अनुसार। यहाँ पर नए करिकुलम और क्रेडिट फ्रेमवर्क में छात्रों को बहुविषयक पढ़ाई करने की भी सुविधा मिलेगी, यानी आप कई सारे विषयों के अलग-अलग करके आप कर सकते हैं। अभी यदि छात्र ने यूजी प्रोग्राम में कॉमर्स स्ट्रीम से पास किया था तो मास्टर को भी कॉमर्स में ही कर सकते थे। नए नियमों में ये सबसे बड़ा बदलाव होने जा रहा है। तो इस तरीके के भी बदलाव आप देख सकते हैं। हालांकि कहीं-कहीं आपने देखा होगा कि कुछ लोगों ने एमए करना है, एमए के टर्म्स में अगर हम बात करें तो साइंस स्ट्रीम्स का अगर बीएससी करके कोई कैंडिडेट छात्र आता था तो वो एमए कर लेता था, उसके मार्क्स निर्धारित थे कि पचपन परसेंट, साठ परसेंट, पचास परसेंट कट ऑफ उसका अगर है यूजी में तो वो अपना स्ट्रीम चेंज कर सकता था। तो उम्मीद करते हैं इन सब चीज़ों को आप समझ पाए होंगे। और भी जैसे जैसे यूजी से रिलेटेड, पीजी से रिलेटेड या एजुकेशन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आती जाएगी, हम आपको वीडियो के माध्यम से इन्फॉर्म करते चले जाएंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय।